सन 1922 के अंत में व्लादिमीर लेनिन अचानक गंभीर रूप से बीमार पड़ गए। अचानक गंभीर लेकिन जून में वे आंशिक रूप से फिर से ठीक हो गए। और पार्टी के सक्रियनेता नहीं थे लेकिन इन सभी बीमारियों के बावजूद उन्होंने कई दूर दर्शी लेख लिखने की ताकत जुटाई और जिसे उनका राजनीतिक वसीयत नामा भी कहा जाता है। जिसे दिनांक 23 दिसंबर सन 1922 और 4 जनवरी सन 1923 के बीच अपने सचिव से लिखवाया था। लेकिन दिनांक 10 मार्च सन 1923 को एक और स्ट्रोक ने उन्हें बोलने से पुरी तरह से वंचित कर दिया। जिसकी वजह से उनकी राजनीतिक गतिविधियां पुरी तरह से समाप्थ हो गई। और इसी तरह दिन, दिन से महीने बीचते गए, फिर एक दिन वो भी समय आया जिसका इंतजार जीवन में किसी को भी नहीं रहता और वो दिन था उनकी मौत का, यानि दिनांक 21 जनवरी सन 1924 की सुबह का, जब उन्हें एक और स्ट्रोक आया और उसी शाम रूस के गोरकी गा समाजवादी आदर्शों के दुरुपयोग और सत्ता के भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए लड़ाईयां लड़ी, शायद ये उनके जीवन का सबसे बड़ा साल रहा हो, वैसे तो इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है, जो की अमर होकर आया है, लेकिन अगर वे आज ज कीवित होते, तो सोवियत संग का इतिहास मौलिक रूप से कुछ अलग ही होता, तो ये थी, व्लादिमीर इलिच उल्यानोव उर्फ व्लादिमीर लेनिन के जन्म से लेकर अंत तक का सफर, आशा करता हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी, इसी कहानी के साथ आप से का सब घ्यात आप आप दो आपको ये आपको वर करता है, पखकिए को साहता है झापको होते हां इसी कुछ कर्स दो, पाइज्सस आपाटा खजने।